जैहिन देखे साओधी अरब ने एक अपना कानून को खतम किया जिसका नाम है कफाला कानून इससे भारत को बहुत जादे फायदा मिलने वाला है और अभी हाली में फिलिपीन्स ने भारत से कोस्टल अड़ाडार को लिया इन दोलों को समझते हैं देखे भारत से हर साल लाख खाड़ी देश उन्हें कहा जाता है जिनकी सीमा ये फारस की खाड़ी नामक इस समुंदर से सटती है तो फारस की खाड़ी से सटने वाले आठ तेसो काम खाड़ी देश करते हैं जिसमें ओमान, UAE, कतर, बहरेन, साओधी अरब, कुवैद, इराक, इरान आते हैं तो यहाँ भारत के बहुत सारे लोग काम करते हैं लेकिन यहाँ बहुत ही गलत कानून था जिससे कफाला यानिSponsored Rule के नामसे जाना जाता था जिससे मलदूरों को बहुत जादे सोसड होता था यह कफाला कानून क्या कहता था कि अगर आपको साओधी अरब में जाना है काम करने के लि अगर company को लगे का नहीं उसे worker की जल्दी जरुवत है हम इसे नहीं जाने दे तो आपको नहीं भी जाने दे सकती है 6-6 महिने लगा देती थी आपके घर में को emergency हो जल्दी आने नहीं देते थे तो पहला एक यह दिक्कत था और सबसे बड़ा जो दिक्कत था कफाला कानून के ताद कि वहाँ पे सोसर होता था मजदूरों का मान लिजे कि कोई worker इंडिया से गया है इस company में काम कर रहा है और इसे 30,000 salary दी जारी है लेकिन इसी को छुटी के टाइम पे घूमने गया तो पता चला है कि यहां से 5 km दूर एक कोई और company है वहाँ इसे 30,000 के बदले सेम काम की 50,000 salary दी जाएगी तो अगर यह company वाल यह worker जो इंडिया से यहां गया है यहां रिजाइन देता है और उस company में जाइन कर लेता है तो पुलिस इसे कफाला कानून के तद पकड़ के जेल में डाल देगी आप नहीं change कर सकते थे इसको change करने के लिए आपको क्या करना रहता था इस company से आपको रिजाइन देना पड़ेगा और वापस इंडिया आना पड़ेगा इस company को छोड़का इंडिया से आने के बाद फिर इस company में apply कीजेगा यह receive करेगा तब आप जा सकते है इतना complicated था यह अभी क्या था कि मालीजे कोई जाना चाहता था इस company से छोड़के इस company में ताकि उसे 30 के बतले 50,000 रुपय मिले तो यहां रिजाइन देता था न तो company वाले रिजाइन ही नहीं लेते तो करते नहीं जाने देंगे तो आपसपोर्ट जमा कर लिए तो बहुत जादे यह कफाला कानून गलत था इसका खामियाजा खुद सौधी अरब को भुगतना पड़ा था भारत से 2014 में सौधी अरब में लगवग आठ लाख लोग काम करने के लिए गया और 2018 में देखेंगे तो यह आकड़ा गटके 3,40,000 हो गया इतने खराब कानून क के वज़ए से जादे तर लोग ओमान वगरला में सीफ्ट होगा साओधी अरब के बगल में तो इसको इस कानून को साओधी अरब ने खतम कर दिया का कि यह 2020 में यह कानून खतम हो जाएगा अब भारत के लोग जो काम कर रहे हैं अगर वwग अ कंपशनी है यह कंपनी में उ वो अपनी सिकायत करें कि हम इस कंपनी के साथ खुश नहीं हम उस कंपनी में जाना चाहते हैं, वो कंपनी हमें बुलाने भी रेडी है, आप हमें इसका अप्रूबल दे दिये, तो अब सरकार वहाँ पे इसका अप्रूबल दे देगी, इससे भारत के लिए बहुत अच्छी ख़बर होए, क्योंकि भारत को वहाँ पर काफी जादे प्रॉफित होना है, तो अब कंपनीयों में कंप्टीशन होगा, जो सेलरी अच्छा देगा, मेडिकल फैसिल्टी अच्छा देगा, छुटी ठीक ठाक टाइम से देगा, लोग वहाँ पे चले जाएंगे, तो इससे लोग यहाँ पर दस हजार रुपे भी कमाएंगे, तो आठ लाख में दस हजार करेंगे, करोडों रुपे भारत में आ जाता था, तो यह भारत के लिए अच्छा है, आखिर साओधी अरब ने ऐसा किया क्यों, तो एक्चुली देखेंगे, साओधी अरब के पास अभी चल लेकिन साओधी अरब ने अपने लेबर मिनिस्ट्री को का के इस आदेश को सुधरवा लिया है, इसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो कोरोना है, देखें कोरोना ने साओधी अरब को दिखा दिया कि पेट्रोलियम के भरोसे बैठेंगा तो बरबाद हो जाएगे, त कोरोना के वज़े से पेट्रोलियम का डिमाइन घटा, तो साओधी अरब रूस की अर्थ वेवस्तागीरी, तो साओधी अरब को लग गया कि नहीं हमें समभलना है, तो साओधी अरब ने एक मिसन 2030 बनाया, यानी 2030 तक साओधी अरब को अपने पेट्रोलियम पर निर्भरता को हटाना है तो पेट्रोलियम से निर्भात्ता को हटाने के लिए सौधी अरब ने खुद को सोच रहा है कि हम manufacturing hub बनाने के लिए हम labor के लिए अच्छा विवास्ता रखेंगे तो अच्छी बात है आपका flexibility देंगे तो बहुत से लोगों को क्याम करने को यहाँ पे सहुलियत हो जाती है तो इससे तो भारत को बहुत अच्छा होगा कि अब बहुत सारे company वाले जा सकते हैं सबसे बड़ा फायदा क्या होगा कि सौधी अरब जो है Middle East में एक leader है अगर किसी कानून को सुधार सौधी अरब करता है तो जेनवीन समझिये कि इसके अगल बगल वाले भी सुधार करेंगे इसके बगल में है UAE UAE तो बहुत तेजी से सुधार कर रहा है UAE जो है अभी हाल में देखेंगे तो उसने इसलामी कानून में भी सुधार कर दिया, उसने अपने मतलब नियम बना दिया कि 21 साल से उपर कि अगर कोई आदमी है, तो वो साधी से पहले लिव इन रिलेशन में भी रह सकता था, वरना यहाँ पर इसलामी कानून बहुत खतरनाक लग रहा था, तो इन सब को समझ में आ गय सथा को बचाना है, तो यह लोग बहुत तेजी से रिफार्म ला रहे है, अगर इसके कंपरीजन में अगर आप भारत को देखेंगे, तो भारत में बहुत तेजी से कोई रिफार्म नहीं आया है, थोड़ा सा MSME इसको बढ़ावा दिया गया था, MSME क्या है, आपको नहीं प चेंज करना पड़ेगा है, कि कोरोना ने पूरी तरह से लाइफ इस्टाइल बदल दिया, अब यह कितना दिन रहेगा, यह प्रेडिक्ट करना भी मुस्किल है, क्योंकि WHO का अभी का current update देखेंगे, तो कर रहा है कि अभी second wave आने वाला है, तो इसलिए भारत सरकार को भी पर इस एकोनोमी को कैसे भी गिरा देए, यहां भारत का पकड़ है, लेकिन यहां पर चाइना सक्सस नहीं हो पाता है, जिसके दो वजाए है, चाइना में इंग्लीस बहुत कम लोग बोल पाते है, और चाइनीज भासा इसा है कि लोग थोड़ा बहुत भी नहीं जान पाते है, और CBAC वालों का पूछना ही क्या है, इंगलीस से बुलबे करता है, तो यहां पर चाइना पहला इसमें हार जाता है, दूसरा, चाइना के वरकर इसकील है, उन्हें काम बहुत अच्छे से आता है, बट वो मल्टी परपज नहीं है, और हमारे यह अगे वरकर इसकील है, म खाना होना खुदे बना लेगा, तो भारत की जो वरकर है, वो इसकील है, साथ-साथ मल्टी परपज है, तो इस एरिया में भी भारत सरकार को काम करना चाहिए, हलाकि जब सुसमा सुराज जी थी तो इसमें बहुत जबजस्त काम किया था, वो वरकर्स के लिए, यहां के काम के लिए, और दूसरी बात अगर देखिए भारत को, तो भारत नहीं यहां पर उस साइट तो सौधी अरब देख लिए, यहां पर यह फिलिपीन, फिलिपीन को चाइना जो है, बरावर धमकी देते रहा रहा था, कि हमें उसकी जहाज इसके कोस्टल एरिया, समुदरी एरिय में, अब कोई भी दुस्मन का जहाज, पंडू भी कुछ भी आएगा, तो पकड़ लेगा, तो फिलिपीन को भारत ने पूरा लाइने से दे दिया, यहां से, कि लगा दे भाया, तू लाइने से लगा दिया, तो फिलिपीन आने वाले एक से दो साल में, जब यह पूरी तर फिलिपीन का पूरा ओपर रडार फिट कर दिया, हमारे यहां देखने है, धड़ा ध़र टावर लगता है, हर गली मोग, हर गाव में यह टावर डाल देते हैं, तो इससे क्या होगा, कि फिलिपीन की पूरी कोस्टल बाउंडरी जो है, एकदम सिक्योर हो जाएगी, अब च कुछ भी हो, हर तरह का कर लिया है, अब तो अंडर्वाटर भी कर लिया, लेकिन उसका नाम कलाम रखा गया है, एपीजे अब्दूल कलाम के नाम, पर के मिसाइल बोला जाता है, वो पंडूवी के अंदर समात देती, मतलब समुदर आप बहुत सांत दीखेगा, अचानक उ हर तरह की मिसाइल को बना लिया, तो फिलिपीन का रहा है, कि ये वाला मिसाइल बना, आप हमको भी दे दीजे, ब्रमोस हमको भी दे दीजे, क्योंकि रडार लगा देगे, साथे साथ वो लगा देगे, तो अच्छा ना है, सोने पे सुआगा हो जाएगा, तो भारत सरकार पर विचार कर रही है और आपको भी पता है कि defense deal को काफी secure रखा जाता है हो सकता है कि deal हो भी गया हो या फिर पहुंचने के कगार पर हो तो ये उतना जादे भारत सरकार भी disclose नहीं करती है लेकिन हमको जहां तक लगता है कि बियतनाम ये वाला जो बियतनाम है और फिलिपीन क नहीं है क्योंकि चाइना ने जो गल्वान में घुसके अपनी आती पार कर दिये और हमारे यह कहा जाता आती सर्वत बर जते भाई आती जो होता है बहुत खराब माना जाता है तो I hope government भी इसको aggressive लेगी मिलेंगे next class में जहिन